आप सबका मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ और सिर्फ मैं नहीं, देश आपको धन्यवाद करता है। स्वागत करता हूँ देश एक आवाद होती है और आज जो हमने प्रियंबल पढ़ा, सम्विधान पढ़ा, वो हिंदुस्तान की जन्ता की आवाद थी। उस आवाद ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और उस आवाद ने अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाया। प्यार से, शांती से, मगर बिना पीछे हटे। उसी आवाद ने हिंदुस्तान के अर्द्रवस्ता को खड़ा किया। करोनों युवाओं को रोजगार दिया। भाकरन अंगल बनाया। रेलवे लाइने लगाई, एरपॉर्ट बनाये। उस आवाद के बिना, हिंदुस्तान नहीं रहेगा। हमारे दुश्मनों ने, पूरी कोशिश की, नाम नहीं लेना चाहता हूँ, मगर देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, कि इस आवाद को दबाया जाए। देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, कि इस देश की उन्नती को नश्ट किया जाए, तोड़ा जाए। देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, कि इस देश की शक्ती हमारी अर्ध व्यवस्ता को नश्ट किया जाए। और हिंदुस्तान की आवाज ने लड़ाई लड़ी और दुश्मनों को रोका। अजीब सा दिन है, जो काम देश के दुश्मन नहीं कर पाए, वो काम आज नरेंद्र मोदी पूरे दम लगाकर कोशिश कर रहे हैं। कि हमारी उननती नश्ट हो जाए, और देश की आवाज शान्त हो जाए चुप हो जाए। नरेंद्र मोदी जी जब आप जुडिसेरी पर जवाब जालते हैं, तो आप देश की आवाज को चोट पहचाते हैं। जब आप students पर लाठी चलवाते हैं गोली चलवाते हैं तो आप देश की अवाज को शान्त करने की कोशिश करते हो जब आप हमारे journalists यहां जो खड़े हैं जब आप इनको दराते हो इनको दबा पे दबाते हो तो आप देश की अवाज को शांत करने की कोशिश कर रहे हो जब आप हिंदुस्तान के करोणों युवाओं से रोजगार चीनते हो नोट बंदी करते हो हिंदुस्तान के उद्योग पतियों को चोटों दुकंदारों को दबाते हो आप देश की आवाज को दबाने की कुछ करते हो नरेंद्र मोधी जी आप कॉंग्रेस पार्टी से नहीं लड़ रहे हो गलत फैमी में मत रहो ये कॉंग्रेस पार्टी नहीं है ये देश की आवाज है और देश की आवाज के खिलाफ आप खड़े हो और मैं आपको बताना चाहता हूं और कि ये आवाज कॉंग्रिस की नहीं है ये आवाज भारत मता की आवाज है और आप ये बात मत भूलो अगर आप इस भारत माता की आवाज के सामने खड़ो रहोगे अगर आप इस भारत माता की आवाज को स्टूडन्स को प्रेस वालों को जुडिशरी को दबाने की कोशिश करोगे तो भारत माता आपको जबर्दस जवाब देने जवारी है और जहां तक जहां तक कपड़ों की बात है जहां तक कपड़ों की बात है नरेंद्र मोदी जी पूरा देश आपको अपने कपड़ों से पहचानता है दो करोड रुपय का सूट हिंदुस्तान की जनता ने नहीं पहना था आपने पहना था यह देश एक है आप देश को जवाब दीजिये आप देश के करोणों students को जवाब दीजिये आपने हिंदुस्तान की शक्ति को अर्द व्यवस्ता को रोजगार को क्या किया क्यों नट्स किया आप देश को बताईए कि जहां हमारी 9% growth rate होती थी आज 4% growth rate हो कर दिये आपने, आप हिंदुस्तान के स्ट्यूडन्स को, युवाओं को बताईए, कि आज उनको रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है आप रोजगार नहीं दे पाए आप अर्व्यवस्ता को चलाने ही पाए इसलिए आप नफरत के पीछे छुप रहे हो इसलिए आप देश को बाटने की कोशिश कर रहे हो नरेंदर मोदीजी बहार आईए और हिंदुस्तान के युवाओं को बताईए, उनको रोजगार क्यों नहीं दे पारे हैं आप बहार आईए हिंदुस्तान के छोटे दुकानदारों को बताईए उज्योग पतियों को बताईए युवाओं को बताईए आपने हिंदुस्तान के अर्दवस्ता के साथ क्या किया आप कुछ नहीं कह पाएंगे आप सिर्फ एक काम कर सकते हो आपको सालों से आपके संगाटन ने सिखाया है और मैं यहां से कह सकता हूँ कि इस काम को करने में आप कोई बहतर नहीं है हिंदुस्तान को कैसे बाटा जाए हिंदुस्तान में नफरत कैसे फैलाए जाए हिंदुस्तान को कैसे तोड़ा जाए यह आपको सालों के लिए सिखाया और आप इसमें नमबर वन है और आज ये पूरा देश इस बात को समझ रहा है आज ये देश इस बात को समझ रहा है आज इस देश इस देश के college students, university students सारे के सारे समझ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी को सिरफ नफरत फैलानी आती है और कुछ नहीं आता है मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस देश की जनता ये भारत माता की आवाज आपको इस देश पर आक्रमन नहीं करने देगी आपको इस देश को बातने नहीं देगी ये constitution हर धर्ण के व्यक्ति ने बनाया था अमबेटकर जी ने बनाया हिंदू, मुसल्मान, सिक, इसाई सबकी अवाज इस constitution में है और आप इस constitution पर आकरमन नहीं कर सकते हो पुरा हिंदुस्तान आपको रोकेगा आप सबका मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ जो मारे जर्नलिस्ट मित्र हैं यहाँ पर आपका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ क्यूंकि आप सच्चाई जानते हो और आप नरेंद्र मोधी के खिलाफ लड़ोगे मैं समझता हूँ कि आप चुप नहीं रहोगे और हम सब चुप नहीं रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार